नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल shareBAZZ में। आज हम लोग jubilant foodworks का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे उसके pros and cons को। लेकिन उससे पहले जो उससे संबंधित NEWS है उसको जान लेते हैं। उसको जानना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से इसमें अच्छा खासा फिर से फॉल देखने को मिल रहा है। हालांकि अच्छा खासा करेक्ट कर चुका है। और नज़र डालते हैं NEWS पे। देखिए, jubilant foodworks के सीईओ प्रतीक पोता साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है। वे 15 जून को कंपनी से अपना पद छोड़ देंगे। जी हाँ, देखिए, इस्तीफ़ा तो अभी इन्होंने कल दिया है, लेकिन ये छोड़ेंगे 15 जून को, क्योंकि इनके कुछ नॉर्म्स होते हैं। 3 महीने पहले इनको सारी चीज़ें बतानी होती हैं और 3 महीने तक काम करना होता है। प्रतीक पोता साहब ने कंपनी की कमान 2017 में संभाली थी। वहीं सीईओ के इस्तीफे से ब्रोकरेज फर्म्स निराश दिख रही हैं और मॉर्गन स्टैनली ने target 5000 से घटाकर 2250 कर दिया है। एकदम जस्ट हाँ, सोच रहे हैं, बहुत बड़ी बात है ये। बता दें कि प्रतीक पोता साहब ने जब कंपनी ज्वाइन की थी तब एक share के भाव था 423 रुपये और उनके कार्यकाल के दौरान कंपनी का share ऑल टाइम हाई स्तर 4577 रुपये प्रति share पर रहा। तो सोचिए, इतने तगड़े सीईओ थे जिन्होंने 423 से 4577 रुपये तक पहुंचाया share. तो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोग कितना ज़्यादा निराश और दुखी हुए होंगे इनका कंपनी से छोड़ के जाने पर। लेकिन मैं एक बात बता दूं कि जो ये सीईओ वगैरह रहते हैं, इनका आना जाना कंपनी में लगा रहता है और मेन मुद्दा ये रहता है कि ये कंपनी छोड़ के जा क्यों रहे हैं। क्या कंपनी में कोई इंटरनल डिस्प्यूट है? अगर कुछ इंटरनली मैटर है और उसकी वजह से ये छोड़ के जा रहे हैं तब तो बहुत गलत हो सकता है, गलत बात हो सकती है और कंपनी के share और ज़्यादा तेज़ी से गिर सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा इशू नहीं है तो फिर सब कुछ अच्छा है। और मैं बता दूं कि ये अपने पर्सनल रीज़न से छोड़ के जा रहे हैं, इनको कहीं और अच्छा ऑफर मिल रहा है तो ये और किसी कंपनी में ज्वाइन करेंगे। बाकी कंपनी में ऐसा कोई इंटरनल इशू नहीं है। आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं इसका कामकाज। देखिए, Jubilant food works limited is part of Jubilant Bhartiya group and is one of the India's largest food services company और the company hold the master franchise rights for 2 international brands. बिल्कुल, दो इंटरनेशनल ब्रांड कौन कौन से हैं वो? डोमिनोज पिज़्ज़ा और डंकिन डोनट्स। और डोमिनोज पिज़्ज़ा सभी जानते हैं, आप लोग भी खाते होंगे खूब दबा के, और मैं भी खूब खाता हूँ। आगे बढ़ते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस चालू करते हैं। देखिए, MARKET कैप 33,183 करोड़ का है और ये सोचिए 50% share करेक्ट हो चुका है, उसके बाद लगभग इतना बचा है। मेरे ख्याल से जब हाई रहा होगा तब इसका MARKET कैप 66 से 70 हज़ार करोड़ के आसपास रहा होगा। ROC की बात कर लेते हैं, 16.3% अच्छा है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए 18%, ये भी अच्छा है। प्रमोटर होल्डिंग 41.9%, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लेकिन संतोषजनक है। और प्लेज परसेंटेज देखिए 1.31%, तो ये भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। डेट की अगर हम बात करें तो 1720 करोड़, MARKET कैप है 33,183 करोड़, उसके हिसाब से कम है, लेकिन डेट टू इक्विटी 1% है, इसके हिसाब से ज़्यादा है। और हाई और लो की अगर हम बात करें तो देखिए 4590 का हाई लगाया और लो देखिए आप 2443 अच्छा खासा करेक्ट कर चुका है ये। करंट price की अगर हम बात करें तो 2514 रुपये, ये हालांकि ऊपर नीचे हो सकता है, जब मैं ये video बना रहा हूँ तब तक इतने रुपये था। आगे बढ़ते हैं, pros and cons देखिए, 2 प्रॉज हैं और 3 कॉन्स हैं। आप video को पॉज करके इसको पढ़ सकते हैं, बाकी मैं तो बता ही रहा हूँ। क्वार्टरली सेल्स पे नज़र डाल देते हैं, सारी वैल्यू करोड़ में है। सेल्स की बात करें अगर दिसंबर 2021 में 1211 करोड़, 1116 करोड़, 893 करोड़, तो पिछले 3 क्वार्टर में आपको बढ़िया अपट्रेंड दिख रहा है। उससे पहले आपको थोड़ी सी स्टेबिलिटी दिख रही थी, तो ये अच्छी चीज़ है। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं क्वार्टरली लेवल पे तो 134 करोड़ दिसंबर में, 120 करोड़ सितंबर में, और उससे पहले 70 करोड़, 105 करोड़, 124 करोड़। तो ये शायद कोविड वाला जो फेज़ था, और बाकी जो ये है ये तो यहाँ पर आपको एक अच्छा अपट्रेंड दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं और ईयरली लेवल पर बात करते हैं। यहाँ पर चीज़ें ज़्यादा क्लियर होती हैं, सारी वैल्यू करोड़ में है। देखिए मार्च 2021 में 3312 करोड़, यहाँ पर आपको डाउन दिखा है। मार्च 2020 में 3900 करोड़, उससे पहले देखिए आपको अप ट्रेंड दिख रहा था 2018 में 3000 करोड़, तो यहाँ से आपको लगातार अप ट्रेंड दिख रहा था। ये थोड़ा डाउन हुआ कोविड के चलते, ये सब होगा। और ट्रेलिंग 12 मंथ देखिए आप तो ये आपको अच्छा दिखेगा 4258 करोड़ का। आगे बढ़ते हैं, profit before tax, net profit और अर्निंग पर शेयर्स की बात कर लेते हैं। देखिए आपको यहाँ पर भी एक बढ़िया अप ट्रेंड दिख रहा है, 303, 490, 403, 306, यहाँ पर आपको डाउन ट्रेंड दिख रहा है, यहाँ से आपको यहाँ अप ट्रेंड दिख रहा है। और ट्रेलिंग 12 मंथ देखिए आप 568 करोड़, ये अच्छा है, आपको अच्छा दिख रहा है। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो 232 करोड़, 280 करोड़, 320 करोड़, यहाँ पर आपको डाउन ट्रेंड दिखा लगातार 3 सालों में, उससे पहले ये अप ट्रेंड में था बढ़िया। और 429 करोड़ ये ट्रेलिंग 12 मंथ अच्छा आपको दिख रहा है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर आपको लगातार अप ट्रेंड में दिख रहा है, करंट में चल रहा है 17.55 और ट्रेलिंग 12 मंथ आपको दिख रहा है 32.51, तो ये भी अच्छा है। बात करते हैं रिजर्व्स की, कंपनी के पास रिजर्व्स कितने हैं। देखिए मार्च 2010 में 53 करोड़ हुआ करते थे और उसको बढ़ा के कंपनी ने क्या बेहतरीन जंप दिखाया मार्च 2021 में 1311 करोड़। और रिजर्व देखिए आपको लगातार अपट्रेंड में दिखेंगे। और जैसा कि कंपनी के पास डेट देखिए 1720 करोड़ का है और कंपनी के पास रिजर्व 1580 ही करोड़, 80 करोड़ के हैं, ऑलमोस्ट बराबर है। तो कंपनी जब चाहे तो अपना डेट ख़त्म या बहुत रिड्यूस कर सकती है, तो ये भी एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। देखिए प्रमोटर्स आपने देख ही लिया 41.94%। ओहो हो, FII देखिए आपको मज़ा आ जाएगा, लगभग 40% के आसपास FII है, क्या बेहतरीन। और DII देखिए आप 11.51% के आसपास DII हैं, तो ये भी क्या बेहतरीन है। तो आप सोचिए कितने तगड़े FUNDAMENTALS हैं या कितने अच्छा कंपनी का कामकाज होगा कि FII और DII जम के हैं इसमें। और रिटेल अगर आप पोर्शन देखेंगे तो मात्र 0.19%। तो अगर आप भी चाहें तो इसमें एंट्री बना सकते हैं, अच्छा खासा करेक्ट कर चुका है। बाकी video के अंत में तो मैं बताऊंगा ही कि क्या करना चाहिए आपको। वनडे का रिटर्न देखिए, जब तक मैं video बना रहा हूँ तब तक 20 रुपये ऊपर था ये, 80 पैसे, 0.80%। 1 वीक की रिटर्न की बात करें तो 2.40% माइनस में। 1 मंथ की बात करें तो 14.78% माइनस में। 1 ईयर की बात करें तो 15% माइनस में।
और 5 ईयर की बात करें तो देखिए अच्छे रिटर्न दिए हैं, 357% रिटर्न दिए हैं। 5 साल में लगभग पैसे को 3.5 गुना कर दिया इसने। और मैक्सिमम की अगर हम बात करें तो 2094%। तो कंपनी में के फंडामेंटल बहुत अच्छे हैं और कंपनी कोई बुरी नहीं है, हालांकि अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। 80 रुपये का लो लगाया और हाई देखिए कहाँ है, 4590 रुपये। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एंट्री पॉइंट की। देखिए good time to consider, stock overbought zone में नहीं बिल्कुल इस समय तो, <laughs> बल्कि ओवर सोल्ड जोन में चल रहा है। और कंपनी पे कोई रेड फ्लैग नहीं है, ना ASM list में है और ना ही GSM list में है। तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है। सेक्टर का पी देखिए 472.61 और कंपनी का पी देखिए 143.21। हालांकि देखिए सेक्टर के पी से तो काफ़ी कम है, सस्ती वैल्यूएशन है, लेकिन पी ज़्यादा है। यानी कि पी का मतलब समझ रहे हैं, 1 रुपये कमाने के लिए आपको 143 रुपये 21 पैसे देने होंगे, तो उसके हिसाब से सस्ता मिल रहा है आपको सेक्टर के पी से। बात करते हैं फाइनेंशियल ट्रेंड की, तो आप यहाँ से देखेंगे 2018 से क्या बढ़िया ट्रेंड रेवेन्यू में दिख रहा था। सारी वैल्यू 1000 करोड़ में है, 3.04, 3.61, 4.0, 4.00। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपको 2021 में एक डाउन ट्रेंड दिखा 3.35। बात करते हैं प्रॉफिट की, तो 0.20, 0.32, 0.28, 0.23। तो आपको यहाँ पर एक कंसोलिडेशन वाला फेज दिख रहा है, ना ऊपर ना नीचे, बहुत ज़्यादा डाउन ट्रेंड नहीं है और ना ही बहुत ज़्यादा अप ट्रेंड है, लेकिन ठीक है। आगे बढ़ते हैं, price सेक्शन की बात कर लेते हैं। देखिए कल क्या भयानक बिकवाली हुई थी जब उनके रिज़ाइन की NEWS आई थी। देखिए आप वॉल्यूम को अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, ये जो कैंडल है ये वाली, क्या तगड़ा वॉल्यूम और अच्छी खासी लेवल पे सेलिंग हुई थी। और ये लगभग 2400 रुपये पे अपना सपोर्ट ले रहा है अभी तक। कोई बड़ी बात नहीं है, जो target बताई है ब्रोकरेज फर्म ने, मॉर्गन स्टैनली ने, हो सकता है वो लेवल भी आपको दिखाई पड़े। तो इसलिए आपको बहुत सावधानी रखनी है। अभी फ्रेश एंट्री बनाने की कोशिश मत करिए, कोशिश करिए थोड़े दिन होल्ड करिए, अपने एटलीस्ट 50 EMA के तो ऊपर जाने ही दीजिए इसको, तब आप एंट्री बनाइए। हाँ, एक बार रिवर्सल दिखाता है, आपको लगता है चार्ट पैटर्न में समझ में आता है कि रिवर्सल हो गया है, तब आप एंट्री बनाइए। तो मेरे हिसाब से अगर आपको ये 2300 के आसपास मिलता है तो आप इसमें परचेजिंग चालू कर सकते हैं। और इसका जो पहला target दिखता है वो मुझे दिखता है 3400 के आसपास के करीब, मुझे जो इसका पहला target दिखता है वो दिखता है। बाकी अगर आप आगे मंथली और वीकली कैंडल देखेंगे तो आपको और अच्छा क्लियर होगा। ये देखिए आप 200 EMA पे ही लगभग ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है और मुझे लगता है ये यहाँ तक एक बार आएगा और यहाँ से फिर आपको एक रिवर्सल देखने को मिलेगा। मंथली कैंडल में बात करें तो आपको मॉर्गन स्टैनली का 2200 एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा कि उन्होंने कहाँ से दिया है। ये देखिए आपको जो 50 EMA है ये आपका 2200 ही रुपये है, 2266 रुपये, और उन्होंने 2250 का target बताया है। तो उनके हिसाब से भी ये लगता है कि यहाँ पर आना चाहिए। तो इसलिए आप इसमें सावधानी से थोड़ा ट्रेड करिए।
और देखिए कितने महीनों से ये लगातार गिर रहा है, 1 2 3 4 5 6, लगभग 6 महीनों से ये लगातार गिरे जा रहा है और STOCK लगभग ओवरसोल्ड जोन में आ गया है। अगर आप डेली कैंडल में देखेंगे, ये देखिए RSI 33.75, और कोई STOCK बहुत ज़्यादा दिन तक ओवरसोल्ड जोन में नहीं रह सकता है। तो जैसा मैंने बताया उसी हिसाब से आप एंट्री बनाइए। और हाँ, कोई भी STOCK खरीदा करिए, चाहे वो अप ट्रेंड में हो चाहे वो डाउन ट्रेंड में हो, हमेशा SIP की ही तरह खरीदा करिए। एक बार में सारा पैसा कभी मत झोंक दिया करिए, नहीं तो आप फंस जाएंगे। video अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ video को लाइक कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दिया करिए। और हाँ, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूँ, ये मेरे पर्सनल व्यूज़ होते हैं, मैं गलत भी हो सकता हूँ। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह ले लिया करिए। धन्यवाद।